नमस्कार दोस्तों, आज हम इलेवेंथ क्लास की ज्योग्राफी का चैप्टर नंबर आठ पढ़ने वाले हैं। इसमें बीच में छः और सात चैप्टर है, वो अपने एग्जाम के हिसाब से इंपॉर्टेंट नहीं है, इसलिए मैंने इनको स्किप किया है। जिसको भी पढ़ना चाहते हो यदि आप तो पढ़ सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन मेरे हिसाब से सिलेक्टिव पढ़ना चाहिए। ठीक है, सिलेक्ट सिलेक्टिव पढ़ने से ये होता है कि आप जल्दी से अपने सिलेबस को कवर कर सकते हो। तो चलिए शुरू करते हैं। आज वायुमंडल का संगठन और संरचना वाला चैप्टर है। इसमें बताया गया है कि वायु पृथ्वी के द्रव्यमान का अभिन्न अंग है और इसके कुल द्रव्यमान का निन्यानवे प्रतिशत पृथ्वी की सतह से बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक ही स्थित है। हम जानते हैं जैसे ये पृथ्वी है और पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल है। तो वायुमंडल क्या होता है, पृथ्वी के ग्रेविटेशनल फोर्स में बंधा होता है। यदि पृथ्वी का गुरुत्व बल या गुरुत्वाकर्षण बल इतना ज़्यादा नहीं होता कि वायुमंडल को बांध सके, तो इतना मतलब एक तरह से हम कह सकते हैं पवनों को या वायुमंडल को रोक पाना मुश्किल हो जाता। तो एक तरह से हम कह सक-, कह सकते हैं कि वायुमंडल का जो लगभग भाग है बत्तीस किलोमीटर की ऊंचाई तक ही पाया जाता है। जितनी भी जैसे गैसें होती हैं या भारी जो कण होते हैं, जलवाष्प कण है, बहुत प्रकार के ऐसे अलग अलग टाइप के कण होते हैं, राख के कण, धुएं के कण, सभी मिलकर क्या करते हैं, वायुमंडल को बनाते हैं। इसके अलावा वायु क्या है, रंगीन और गंधहीन एक तरह से है। और वायुमंडल के संगठन की बात करें तो यहाँ से क्वेश्चन कई बार आए हैं। जैसे एक तो वायुमंडल में कौन सी गैसें कितने अनुपात में पाई जाती है, नाइट्रोजन सर्वाधिक होती है, ऑक्सीजन ट्वेंटी परसेंट है, ये सारणी आप देखना, उसके हिसाब से लॉजिकली कई क्वेश्चन यहाँ से बन सकते हैं। तो इसमें बताया गया कि एक सौ बीस किलोमीटर की ऊंचाई पर ऑक्सीजन भी नगण्य होने लगती है, सी ओ टू और जलवाष्प की मात्रा भी नब्बे किलोमीटर की ऊंचाई बाद में कम होने लगती है। और एक चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन आने की संभावना बनती है। कभी आपने सोचा कि पृथ्वी का जो वायुमंडल होता है ना, गर्म कैसे होता है? जैसे ये पृथ्वी का वायुमंडल है, ये अर्थ है और ये वायुमंडल है। सूर्य से आने वाली जो किरणें हैं, सूर्य ताप की जो मात्रा होती है, यहाँ पे जैसे बहुत सारी गैसें होती है, विशेषकर ग्रीन हाउस गैसें। तो ग्रीन हाउस गैसें क्या रोल निभाती है कि सूर्य से आने वाली जो तापमान वाली किरणें हैं या सूर्य प्रकाश है उसको अवशोषण नहीं करती है, पृथ्वी पर आने देती है। लेकिन जब पृथ्वी एक बार गर्म होने लगती है, बाद में पृथ्वी का वायुमंडल नीचे से ऊपर की ओर गर्म होने लगता है, तो इसमें यह होता है कि ग्रीन हाउस गैसें जो होती है ना, पार्थिव विकिरणों का अवशोषण करती है। याद रखना इस बात को कि कभी भी है ना वायुमंडल सूर्य से आने वाली किरणों से गर्म नहीं होता है, वायुमंडल गर्म होता है पार्थिव विकिरणों से। जब वापस लौटती है ना किरणें, सूर्य प्रकाश की जो मात्राएं या विकिरण जो वापस लौटती है, जिनको पार्थिव विकिरण बोलते हैं, इनकी वजह से गर्म होता है। इसीलिए ये होता है कि ग्रीन हाउस गैसों का कितना बड़ा रोल होता है। तो ग्रीन हाउस गैसों में विशेषकर सी ओ टू यानी ग्रीन हाउस गैसें, जलवाष्प है, मीथेन है आदि क्या करती हैं, सौर विकिरण के लिए पारदर्शी है, जबकि पार्थिव विकिरणों के लिए क्या है, अपारदर्शी है, जिससे वायुमंडल गर्म होता है। और अभी ग्लोबल वार्मिंग की समस्या क्यों आ रही है, क्योंकि एक तरह से हम कह सकते हैं जीवाश्म जो ईंधन है उनको जलाने से वायुमंडल में कार्बन उत्सर्जन अधिक होता है। जैसे कार्बन डाइऑक्साइड गैस ज़्यादा बढ़ रही है, मीथेन ज़्यादा रिलीज हो रही है, इसकी वजह से क्या होगा, वायुमंडल में तापमान भी अधिक होगा। इसके कारण बहुत सारे इसके प्रभाव हो सकते हैं। इसके अलावा ओजोन की बात करें तो ओजोन कहाँ पाया जाता है, ओजोन दस से पचास किलोमीटर समताप मंडल में पाया जाता है, ठीक है। और ओजोन का प्रमुख कार्य क्या है, पराबैंगनी किरणों को रोकना होता है या पृथ्वी से रक्षा, मतलब कहीं ना कहीं पराबैंगनी किरणों से पृथ्वी की रक्षा करती है।
इसके अलावा जलवाष्प भी एक मतलब महत्वपूर्ण गैस है, काफ़ी परिवर्तनीय गैस है और ऊंचाई के साथ घटती जाती है, ठीक है। विश्व एक चीज़ इसमें ये फैक्ट है, ये आ सकते हैं लॉजिकल है ना, कि विषुवत पर से ध्रुव की ओर जलवाष्प की मात्रा कम होती चली जाती है। ये बात भी सत्य है कि इक्वेटर पर सर्वाधिक क्या होगा, तापमान भी ज़्यादा होगा, सागर भी यहाँ पे ज़्यादा है, वाटर बॉडी ज़्यादा है, वाष्पीकरण भी ज़्यादा दर होगा, संघनन होगा, तो यहाँ पे जलवाष्प की मात्रा भी ज़्यादा पाई जाएगी, ठीक है। जलवाष्प क्या है, ग्रीन हाउस गैस भी है। इसके अलावा धूल कण वगैरह यहाँ से भी प्री में क्वेश्चन आए हैं बहुत सारे। धूल कण जैसे समुद्री नमक है, महीन मिट्टी के कण है, धुएं की कालीमा है, राख है, पराग है, धूल, उल्का कण आदि क्या होते हैं, ये धूल कण होते हैं। और इनका वायुमंडल में बहुत बड़ा रोल होता है दोस्तों। यदि ये धुएं के कण वगैरह ये कण नहीं होते हैं तो कभी वर्षा ही नहीं होती। क्यों नहीं होती कि जितने भी कण होते हैं ना, ये क्या करते हैं, कहीं ना कहीं जो वाष्पीकरण होता है, जो जल वाष्पीकरण होता है बाद में संग्रहित होता है, तो कहीं ना कहीं उसको एक आधार प्रदान करते हैं जिसको बोलते हैं आर्द्रता ग्राही केंद्र। यानी जैसे ये कण है, ये जहाँ जहाँ भी कण है ना, इन पे क्या होगा, जो जलवाष्प होगी ना, इन कणों पे बैठ के क्या करेगी, जल की एक बूंद बनाएगी, यानी संघनित हो जाएगी और बादल बनेंगे और वर्षा होती है। तो इनका बहुत बड़ा रोल होता है। इसलिए एग्जाम में भी ऐसे क्वेश्चन आते हैं कि तो ये क्या करते हैं, निचले वायुमंडल में अधिक पाए जाएंगे, क्योंकि भारी कण कहाँ पाए जाएंगे, नीचे पाए जाएंगे। धूल कणों का सर्वाधिक जमाव उपोष्ण व शीतोष्ण प्रदेशों में सूखी हवा में होता है। याद रखना इस बात का कि आर्द्रता वाली जो जगह है ना, जहाँ पे जैसे इक्वेटर की बात करें तो इक्वेटर पे आर्द्रता बहुत ज़्यादा है। क्यों ज़्यादा है? क्योंकि वहाँ पे लो प्रेशर के कारण बादल बनते हैं। बादल क्यों बनते हैं? क्योंकि धुएं के जो कण या धूल के कण जितने भी होते हैं, पराग कण जितने भी होते हैं, ये इन इनके ऊपर बनते हैं। जल की बूंदें इन कणों के ऊपर बनती है, इसलिए जब वर्षा होती है तो ये साफ हो जाते हैं। वहीं हम बात करें कि जैसे ये बात कर रहे हैं कि उपोष्ण और शीतोष्ण बेल्ट में, उपोष्ण शीतोष्ण बेल्ट में बादल नहीं बनते हैं तो धुएं के कण और शीतोष्ण प्रदेशों में एक तरह से हम कह सकते हैं कि जहाँ पे हाई प्रेशर जोन है, ठीक है, वहाँ पे इनके कण ज़्यादा पाए जाएंगे। सिंपल सी बात है, यही लॉजिक है कि यहाँ पे बादल नहीं बनते, वर्षा नहीं होती तो कण ज़्यादा पाए जाएंगे, जबकि जहाँ ज़्यादा अधिक वर्षा होती है मौसम साफ हो जाता है, कण कम पाए जाएंगे, ठीक है, या उन पर बादल बन जाते हैं या संघनित कण बन संघनित होकर बूंदें बन जाती है, ठीक है, ये लॉजिक है इसमें। तो ये कह रहा है कि धूल कणों का सर्वाधिक जमा उपोष्ण और शीतोष्ण प्रदेशों में सूखी हवा के कारण होता है, जो विषुवत व ध्रुवीय प्रदेशों की तुलना में अधिक मात्रा में होता है। ऐसे फैक्ट आते हैं प्री में, ऐसे बहुत इंपॉर्टेंट फैक्ट है ये, ठीक है। ये कण, अच्छा, इस टॉपिक से मेंस में कोई क्वेश्चन नहीं आने वाला, बहुत ही कम संभावना है कि यहाँ से मेंस में कुछ चीज़ें बनने वाली है, बाकी क्वेश्चन ज़्यादातर मेंस प्री में ही आने वाले हैं। ये कण आर्द्रता गहराई के अंदर के रूप में काम करते हैं। अभी मैंने बोला इनको जल शिखर भी बोलते हैं, ठीक है, जल शिखर भी बोलते हैं। और जलवाष्प को संग्रहित कर क्या करते हैं, बादलों का निर्माण करते हैं। बाद में आगे पढ़ने वाले हैं वायुमंडल की संरचना। वायुमंडल की संरचना में आप इसमें मैप में देख सकते हो कि सबसे नीचे क्या होता है, सौरमंडल होता है, सौरमंडल के ऊपर समता मंडल होता है, फिर मध्य मंडल होता है और आगे मध्य मंडल या एक तरह से कह सकते हैं, फिर आगे वायु बाह्य मंडल होता है और बहिर्मंडल होता है। इस प्रकार इसकी सीमाओं में बांटते हैं। एक चीज़ इसमें लॉजिकली समझने की कोशिश करना कभी, है ना, क्वेश्चन भी ऐसे लॉजिकल वाले आएंगे। एक चीज़ देखना, नोटिस करना इस डायग्राम की ओर कि जैसे जैसे हम क्या कर रहे हैं, ऊपर ऊंचाई पे बढ़ रहे हैं तो तापमान देखो कम हो रहा है। तापमान क्या हो रहा है, कम हो रहा है। जैसे जैसे हम ऊंचाई पर जा रहे हैं तापमान कम होगा। और ये दर कितनी है, लगभग एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर एक डिग्री सेल्सियस तापमान क्या होगा, कम होगा। और यही लॉजिक है कि ऊपर जा रहे हैं तो इसको बोलते हैं तापमान की सकारात्मक ह्रास दर। यानी लॉजिक क्या कहता है कि जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तापमान में कमी आएगी। क्यों कमी आएगी, हमने पहले भी पढ़ा है कि वायुमंडल गर्म कैसे होता है। वायुमंडल नीचे पार्थिव जो विकिरण है ना उनसे गर्म होता है, नहीं कि ऊपर से आने वाली सूर्य किरणों की वजह से। तो इसलिए जैसे जैसे ऊपर जाएंगे तो वायुमंडल कम घना होता जाएगा और गर्म भी कम होगा, इसलिए ठंडा होगा। तो जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते हैं, ये रेखा क्या दिखा रही है, इस लॉजिक को समझो, दोबारा बताता हूँ। ये रेखा क्या बता रही है, ये रेखा बता रही है कि जैसे जैसे हम ऊपर जाते हैं तापमान कम होने लगता है। तो ये सौ मंडल पर आते आते तापमान कितना होता है, देखो यहाँ पे दिखा रखा है माइनस फिफ्टी सिक्सटी के आसपास हो रखा है, ठीक है, सौ मंडल पर आते आते, क्योंकि सौ मंडल की ऊंचाई कितनी है, एवरेज ऊंचाई मानी तो दस पंद्रह किलोमीटर की ऊंचाई पर है, ठीक है। इसमें भी सौ सीमा है ना, ध्रुवों पर कम ऊंचाई पर होगी और इक्वेटर पर अधिक ऊंचाई पर होगी। ये क्वेश्चन प्रीलिम्स में पहले आ चुका है, इस पर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले एक बार इस रेखा की बात करें कि जैसे जैसे हम ऊपर बढ़ते हैं तापमान कम होता जाता है। कारण क्या है, क्योंकि वायुमंडल नीचे ज़्यादा घना है और नीचे से ही गर्म होना शुरू होता है वायुमंडल, और ऊपर ऊपर जाते हैं विरल होता जाता है और कम ठंडा मतलब कम गर्म होने लगता है या ठंडा होने लगता है, तापमान गिरने लगता है। इसको बोलते हैं सकारात्मक ह्रास दर। लेकिन जैसे ही हम समताप मंडल में पहुंचते हैं तापमान वापस बढ़ने लगता है। देखो वापस बढ़ रहा है तापमान, क्यों ऐसा क्यों होता है, ये क्यों हुआ? इसको नकारात्मक ह्रास दर बोल देंगे तापमान की। इसको सकारात्मक ह्रास दर, यहाँ वाली को सकारात्मक ह्रास दर, यहाँ नकारात्मक ह्रास दर है। नकारात्मक ह्रास दर का मतलब आपका रूल क्या कहता है कि जैसे जैसे ऊपर बढ़ोगे तापमान कम होगा, लेकिन यहाँ तो बढ़ने लगे, ये क्या हुआ, यहाँ तो लॉजिक फेल हो गया। जी हाँ दोस्तों, लॉजिक फेल नहीं हुआ। यहाँ पे कारण क्या है, यहाँ पे है समताप मंडल के अंदर ओजोन गैस है, ओ थ्री ओजोन गैस है यहाँ पे, ओ थ्री। ओ थ्री क्या करती है, जैसे सूर्य से क्या करती है, सूर्य से जो तापमान आता है पराबैंगनी किरणें वगैरह, इनका अवशोषण करती है, ठीक है। अवशोषण करने से इस बेल्ट में क्या होगा, तापमान बढ़ जाएगा। यही लॉजिक है इसमें कि समताप मंडल में वापस तापमान बढ़ने क्यों लगता है, या सम-, समताप मंडल में तापमान की नकारात्मक ह्रास दर क्यों पाई जाती है, ओजोन गैस की उपस्थिति के कारण। सीधा सा लॉजिक है, ठीक है। तो जैसे जैसे हम ऊपर गए तापमान घटने लगता है, लेकिन जैसे समताप मंडल में पहुंचते हैं तापमान बढ़ने लगता है, फिर से वही लॉजिक लागू हो जाएगा मध्य मंडल में, ठीक ठीक है। और बाद में जैसे ऊपर तापमान फिर बढ़ने के लगा, वायुमंडल, वायुमंडल में क्या होता है, फिर हमारा कोई रोल नहीं है उसमें, वायुमंडल का कोई रोल नहीं है, फिर तो सूर्य का प्रकाश वगैरह उनमें तापमान में बढ़ोतरी करते हैं, ठीक है। ये लॉजिक लगता है इसमें। ये रेखा जो दिखा रखी है इसको समझना बहुत जरूरी है। सकारात्मक और नकारात्मक ह्रास दर के ऐसे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ऊंचाई के अनुसार घनत्व तापमान में कमी होती है। वायुमंडल के पांच संस्तर है, जिसमें सबसे पहले हम पढ़ने वाले हैं सौ मंडल। जीरो से तेरह किलोमीटर की औसत ऊंचाई को ले सकते हैं, जैसे ये पृथ्वी है, ठीक है। और यहाँ पे हम देखें, यहाँ पे हम देख सकते हैं, एक सेकंड दोबारा से बनाता हूँ। पृथ्वी थोड़ी सी ऐसे है ना चपटी आकार की, और वायुमंडल को भी हम ऐसे ही बना सकते हैं चपटा आकार का। तो ये देखो यहाँ वाली जो है ना, ये सोप सीमा, सोप सीमा मैंने ये लाइन खींची सोप सीमा, और ये ध्रुवों पर है, और ये कहाँ पर है, इक्वेटर पर है। तो इक्वेटर पर क्षोभ सीमा की ऊंचाई लगभग अठारह किलोमीटर तक होती है और क्षोभ सीमा पर ऊंचाई होती है आठ किलोमीटर तक। ये क्वेश्चन आ चुका है। ऐसा क्यों? ऐसा इसलिए है दोस्तों कि इक्वेटर इक्वेटर पर क्या होता है, यहाँ पे सर्वाधिक तापमान है और यहाँ से क्या होता है, वायु गर्म होकर ऊपर उठती है, ठीक है। मैक्सिमम टेम्परेचर है, इसलिए वायु पवन जो भी वायुमंडलीय संचार है, संचरण जो है यहाँ से ऊपर उठने लगता है, इसलिए वायुमंडल यहाँ से क्या हो जाता है, यहाँ से प्रसार होने लगता है इसका वायुमंडल का। जबकि ध्रुव पर एक चीज़ देखना आप, तापमान कम है इसलिए भारी वायु क्या है नीचे की ओर बैठेगी, इसलिए वायुमंडल क्या है, वायुमंडली कह सकते हैं या जो क्षोभ सीमा है या क्षोभ सीमा जो है इसकी ऊंचाई जो है ना ध्रुव पर कम है और इक्वेटर पर ज़्यादा है। ये क्वेश्चन कई बार आ, आ चुका है, इस लॉजिक के साथ में आ चुका है, ठीक है। तो इसमें लिखा है कि ध्रुवों के निकट आठ किलोमीटर, विषुवत वृत्त पर कितना है अठारह किलोमीटर की ऊंचाई पर, क्योंकि विषुवत वृत्त पर तापमान अधिक होने के कारण वायुमंडल का अधिक विस्तार हो रहा है, संघनन की प्रक्रिया वहाँ पर ज़्यादा हो रही है। जबकि ध्रुव पर क्या हो रहा है, तापमान कम होने के कारण भारी वायु नीचे बैठती है, ठीक है। इसके अलावा धूल कण, जलवाष्प, वायुमंडलीय घटनाएं, जितने भी चक्रवात की घटनाएं होती है कहाँ होती है, क्षोभमंडल में होती है। एक सौ पैंसठ मीटर की ऊंचाई पर क्या होता है, एक डिग्री सेल्सियस तापमान कम होने लगता है। क्षोभ सीमा की यदि बात करें तो तापमान विषुवत पर माइनस एटी डिग्री होगा क्योंकि ऊंचाई ज़्यादा है, और जबकि ध्रुव पर कितना है माइनस फोर्टी फाइव डिग्री। तो क्षोभ मंडल और समता मंडल को अलग कौन करता है, क्षोभ सीमा। आगे का मंडल है समता मंडल, तेरह से पचास, तेरह, तेरह से लेकर पचास किलोमीटर तक। इसमें यहाँ पे क्या है, ओजोन की उपस्थिति है, इसके कारण क्या होता है, तापमान में वृद्धि और नकारात्मक अस्तर पाई जाएगी। मध्य मंडल, मध्य मंडल जो है पचास से अस्सी किलोमीटर में है, यहाँ पर तापमान पुनः कम होने लगता है माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस। बाह्य वायुमंडल है अस्सी से लेकर चार सौ किलोमीटर, ऊंचाई बढ़ने के साथ तापमान में पुनः वृद्धि होती है। और इसमें आयन मंडल भी एक पार्ट है इसका, बाह्य वायुमंडल का, जहाँ पर क्या होते हैं विद्युत आवेशित कण होते हैं जिन्हें आयन कहा जाता है। और ये इनका काम क्या होता है, जैसे पृथ्वी से हम रेडियो तरंगे भेजते हैं तो पुनः उनसे टकराकर वापस आती है, हमारे संचार कार्यक्रम इन्हीं से संचालित होते हैं, ठीक है। इसके अलावा बहिर्मंडल, बहिर्मंडल है चार सौ किलोमीटर से ऊपर, जहाँ पर वायुमंडल विरल होने लगता है और इसके बारे में हमें कोई खास जानकारी है नहीं इसकी, है ना। बहिर्मंडल का कोई इतना इंपॉर्टेंट हमारे लिए रोल भी नहीं है। तो ये हमारा एक छोटा सा आज का lesson था, आशा करता हूँ पसंद आया होगा। इसको लाइक शेयर करते रहना, ठीक है। इसकी वीडियो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी। धन्यवाद।